नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में Tata Steel Stock को डिस्कस करेंगे। Tata Steel Stock में एक बड़ी खबर जो है इस समय ट्रेंड होते हुए दिखी है और वो खबर यूके के तरफ से आते हुए दिखी है। तो क्या खबर है, आगे के क्या ट्रेंड हैं, इसको समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। इस समय ऐसा नहीं है कि Tata Steel में मैं वीक हूं, बल्कि मेटल सेक्टर इस समय मुझे बेटर दिख रहा है। Tata Steel में 142, 144 एक डिमांड जोन है। जब तक ये जोन ब्रेकडाउन नहीं होता है तब तक ओवरऑल जो ट्रेंड है वो स्ट्रांग दिख रहा है। इस समय यहाँ देखेंगे तो जो वॉल्यूम है वो तो कॉमन है, लेकिन साथ में दो बड़ी खबर दिखी है। पहली खबर यूके के तरफ से है, जहां ईएएफ के कॉन्ट्रैक्ट जो है कंपनी ने साइन करे हैं टालबोट प्लांट पे। ईएफ मतलब हो गया कि इलेक्ट्रिक आर्क फर्नांस जो है कंपनी सप्लाई करेगी। एनुअल कैपेसिटी 3 मिलियन टन होने वाला है टालबोट प्लांट के ऊपर। यहाँ देखेंगे Indian steel maker Tata Steel has sign a contract with Italy Tenova to supply an electric arc furnace and additional equipment for its Port Talbot facility in UK. तो ये एक बड़ी खबर रही। और दूसरा हमने देखा कि नरेंद्रन जी को ग्लोबल बॉडी के रूप में जो है इलेक्टेड करा गया चेयरमैन के लिए, ये अच्छी खबर हुई। और जिंदल के बाद कोई दूसरा नाम जो है सज्जन जिंदल के बाद ये नरेंद्रन जी का है। इसके अलावा डिलीवरी ठीक ठाक है, ट्रेंड थोड़ी मिसिंग है और इस समय बाजार के स्ट्रेंथ भी थोड़े मिसिंग है, इसीलिए थोड़ा मैं कॉशन बरत रहा हूं। यहाँ तो पूरा सेक्टर ही ये पूरे कंसोलिडेट जोन में है, ये एक सपोर्ट बना है और यहाँ अगर ब्रेकआउट हो तो एक बड़ी ट्रेंड भी एक्सपेक्ट की जा सकती है। और इस समय Tata Steel में जो ट्रेंड दिख रहा है, यहाँ देखेंगे जो ट्रेंड दिख रहा है, हमने क्या देखा कि ये एक रेंज बना कंसोलिडेट रेंज, ये एक कंसोलिडेट रेंज बना, ये रेंज ब्रेकआउट हुआ, यहाँ से ब्रेकडाउन हुआ, अगेन सपोर्ट जोन में है। तो जब तक 144 के लेवल का ब्रेकडाउन नहीं हो, ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है। और ऊपर के लिए मुझे मिनिमम 168 के ऊपर का ब्रेकआउट चाहिए, या जो लोग ऑलरेडी लॉन्ग हैं वो 144 के एसएल को ट्रेल कर सकते हैं।